सर्दियों की मौसम शुरू हो गई है और आज मेरे किचन में बन रहा है सर्दियों का बहुत ही खार, सेहत का खजाना और जबर्दस इम्मुनिटी और स्फुर्ती देने वाला सुपर सॉफ्ट मुँ में गुल जाने वाला गुजरात का बहुत ही फैमस अड़दिया पाक हलो एवरिवन वेलकम टू मैं चैनल मैं हूनी दी ये अड़दिया पाक में धेर सारा आइरन, केल्शियम, मिनरल और विटामिन से भरपूर होता है और सुबर सुबर इसका एक पीस भी आप खाओगे तो आपको इंस्टन्ट एनरजी और स्फुर्ती मिल जाती है ये अड़द अड़दिया पाक एकदम दानेदार और मखन की तरह मुह में गुल जाने वाला बनेगा तो चलो फ्रेंट्स इस हेल्दी रेसिपी को स्टार्ट करें रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस तरह की नई-ई-ई रेसिपी को देखने के लिए मेर की चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कोल भी मत बुलिएगा तो चलो फ्रेंट्स बनाते हैं सुपर हैल्दी अड़दिया पाक को यहां पे मैंने उडद का एकदम दरदरा वाला आटा लिया है आप उडद की दाल को मिकसर ग्राइंडर में भी दरदरा क्रश करके तयार कर सकते हो यहां पे मैंने वजन में 250 ग्राम्स लिया है जितना हमने यहां पे आटा लिया है उतना ही हमें यहां पे गी को लेना है या का मेजरमेंट हमें यहां पे सेम ही लेना है उड़क के आटे को हम एक प्लेट के अंदर डाल देंगे और यह आटे के अंदर हमें मोयन को लगाना है इसके लिए यहां पे मैंने लिया है टू टेबल स्पून जितना गी और टू टेबल स्पून जितना दूद को थोड़ा सा ग गुजरात के अंदर मोहन थाड बनाते है और मोहन थाड के अंदर भी इसी तरह से मोयन को लगाते है वैसे ही सेम यहाँ पर हमें उड़त के आटे के अंदर भी मोयन को लगाना है जो हमने दूद और गी को बचा दिया था वो दूद और गी को भी मैं डाल देती हूँ इसके अंदर और अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ इसी तरह से दोनों हाथों की मदद से इसे मिक्स करोगे तो इसके रेसे-रेसे के अंदर मोयन अच्छे से चला जाएगा आटे के अंदर अच्छे से मोयन लग जाने के बाद हाथों की मदद से हमें इस तरह से इसे प्रेस कर देना है और आदे गंटे के लिए हम इसे छोड़ देंगे अभी हम अड़दिया पाक के अंदर डालने वाला मसाला तयार कर लेते हैं इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है जाविंतरी को और डालचीरी का टुकड़ा लिया है और 6-7 नंग लिया है मैंने लॉंग को अगर आपको जाइफल यानि के नड में पसंद है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा टुकड़ा डाल सकते हो लेकिन मैं अभी फिलाल इसके अंदर नहीं डाल रही हूँ और इलाची के दाने भी डाल सकते हो लेकिन इलाची पावडर मेरे पास पहले से अल्रेडी बनाया हुआ तयार है तो मैं इसका इस्तमाल पाज में करूँगी इसलिए यहाँ में मैंने सिर्फ तीन इंग्रीडियन्ट लिए है और इससे हम मिक्सर ग्राइंडर में क्रॉश करके इसका पावडर तयार करेंगी अभी हम यह पावडर को साइड में रखेंगे और जो आटे को हमने सैट करने के लिए रखाता वो भी अच्छे से सैट हो चुका है तो अभी हम मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और इसके अंदर यह आटे को हम डाल देंगे ट्रेडिशनली तो बड़ी वाली च्छनी लेके इसे चान लेते हैं और इस तरह से आप करोगे तो इसके अंदर समय भी ज़्यादा जाता है और मैनत भी ज्यादा लगती है लेकिन जो आज मैं आपको तरीका बताती हूँ वो तरीके से आप यहाँ पर आटे को तयार करोगे तो बहुत ही समय कम लगता है और बहुत ही कम मैनत लगती है तो आपको यहाँ पे mixer grinder के अंदर सारे आटे को डाल देना है और mixer grinder को आपको on off on off करते हुए चलाना है continue इसे नहीं चलाना है तो आपका आटा एकदम दानेदार बनके तैयार हो जाएगा यहाँ पे हमारा दानेदार उड़त का आटा तैयार है तो अभी हम एक बॉल के अंदर इसे ट्रांसफर कर लेते हैं अभी हम एक heavy bottom वाली कडाई लेंगे और कडाई के अंदर हम गी को डालेंगे जो हमने यहाँ पे 250 ग्राम गी को लिया है वही पूरा गी हम इसके अंदर टाल देंगे गी अच्छे से melt हो जाने के बाद हम इसके अंदर उड़त का जो हमने दानेदार आटा तैयार किया है वो अटे को हम इसके अंदर डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे हम इसे लगातार चलाते हुए इसे भून लेंगे उड़त दल में से हमें प्रोटीन, वीटामिन B, आइरन, केल्शियम और सरें में गर्मी देता है और इंस्टन एनरजी भी देता है हड्डियों के दर्द को भी बहुती कम कर देता है और इम्मुनिटी को बूस्ट करता है सर्दियों की मौसम में हमें इस तरह से उड़दिया पाक को बना के जरूर खाना चाहिए जो लोग पूरी सर्दियों के अंदर ये उड़दिया पाक को खाते है वो पूरे साल तक एकदम fit and fine रहते है ये गुजरात की traditional recipe है और सरदी की मौसम में सब के गर पे ये उड़दिया पाग ज़रूर बनता है gas की flame को हमें slow ही रखना है और slow flame पे हमें इसे लगातार चलाते हुए इसे roast करना है गलती से भी आपको इसकी flame को high नहीं करना है नहीं तो ये जल जाएगा आटा इसे roast होने में 15-20 मिट लगती है आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसका color अभी change होने लगा है आटे को जैसे जैसे आप roast करोगे तो इसकी खुश्बू पूरे kitchen के अंदर फैल जाएगी तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर आटा हमारा बहुत ही अच्छे से roast हो चुका है इसे roast होते हुए 15 मिनिट हो चुकी है तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे गुंद को इसे edible gum भी बोलते है और dink भी बोलते है तो यहाँ पर मैंने एक बाउल जितना लिया है और अभी हम इसके अंदर डाल देंगी गी यहाँ पर एकदम गरम है तो बहुत ही अच्छे से यह गुंद फ्राइ हो जाएगा तो हमें गुंद को अलग से फ्राइ करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैंने गुंद को डाला वैसे ही तुरंत गुंद फुल फुल के उपर आ रहा है अभी हम इसके अंदर ड्राइ फ्रूट्स को भी डाल देंगे तो ड्राइ फ्रूट्स भी बहुत ही अच्छे से इसके अंदर फ्राइ हो जाएगे इसे भी हमें अलग से फ्राइ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पर मैंने आलमंड और कैश्यू नट लिया है आप यहाँ पर अपने मन पसंद कोई भी ड्राइ फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हो यहाँ पर मैंने मोटे मोटे वाले पिसिस की करके तया किये है अभी हम इसे एक से दो मिनिट तक लगातार चलाते रहेंगे जिससे ड्राइ फ्रूट्स भी बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे इसके बाल हम इसके अंदर डालेंगे किसमिस को किसमिस यहाँ पर मैंने नाइफ की मदद से छोटे छोटे पिसिस में कट कर लिया है अभी हम इसके अंदर डालेंगे ड्राइ कोकोनट को कोकोनट को मैंने कद्दू कस करके लिया है और वन बाल जितना लिया है इसकी कॉंटिटी भी आप कम ज्यादा कर सकते हो अभी हम इसके अंदर डालेंगे 4 टेबल स्पून जितना गंठोला पावडर यानिके पिप्रा मूर पावडर और 4 टेबल स्पून जितना हम इसके अंदर डालेंगे सोट पावडर यानिके ड्राइ जिंजर पावडर को और जो powder को मैंने mixer grinder में crush किया था वो powder को भी हम इसके अंदर डाल देंगे और 1 tablespoon जितनी हम डालेंगे allergy powder को सब को हम अच्छे से mix कर लेंगे अभी हम gas off कर देंगे और ये कड़ाई को हम side में रखतेते हैं और अभी हम लेंगे एक दूसरा pan और pan के अंदर हम डालेंगे 2 tablespoon जितना गी को गी अच्छे से melt हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे गुड को गुड यहाँ पे जो knife की मदद से मैंने बारिक बारिक chop करके तयार किया है वही गुड को हम इसके अंदर डालेंगे वर्जन में 250 grams है यहाँ पे आपको गुड को chop करके डालना है या तो cut के डालना है जिससे क्या होगा कि गुड बहुती आसानी से melt हो जाएगा यहाँ पे हमें सिर्फ गुड को melt करना है इसकी कोई तार वाली चाशनी को नहीं बनाना है गैस की flame को हमें slow रखना है और slow flame पे हमें यहाँ पे गुड को melt करना है गुड को melt होने में ज्यादा समय नहीं लगता है कुछ मिंटों में ही यहाँ पे हमारा गुड मेल्ट होके तयार हो चुका है तो अभी हम gas off कर लेंगे अभी हम melt किया हुआ गुड ये mixer के अंदर डाल देंगे और सब को हम अच्छे से mix कर लेंगे यहाँ पे हमारा उड़द या पाक का mixer बनके तयार हो चुका है तो अभी हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट के अंदर आधा mixer को transfer करेंगे यहाँ पे हम उड़द या पाक के दो अलग-अलग shape देने वाले हैं इसलिए यहाँ पे हम आदा मिक्सर को ही ट्रांसपर करेंगे और आदे मिक्सर का यहाँ पे हम दूसरा शेफ देंगे अभी हम इस तरह से चम्मच या कटोरी की मदद से इसे हम प्रेस कर देंगे और इसे एकदम स्मूथ मना देंगे यहाँ पे मैंने उड़दिया पाक को बहुत ही अच्छे से सैट कर लिया है तो अभी हम इसके उपर डालेंगे ट्राइफूर्ट्स को यहाँ पे मैंने अलमंड की एकदम पतली वाली कत्रन को तयार किया है तो अभी मैं इसके उपर स्प्रिंकल करूंगी और थोड़े से पिस्ता को भी डालेंगे और डालने के बाद हम कटोरी से इसे प्रेस कर देंगे तो बहुत ही अच्छे से यह इसके उपर चिपक जाएगा और इसे दो से तीन घंटे तक इसे सैट कोने के लिए छोड़ देंगे और इसके बाद ही हम इसके PCS करेंगे गुजरात के अंदर अड़दिया पक दो अलग-अलग शेप में मिलते है square shape में मिलता है और mountain shape में भी मिलता है तो यहाँ पे मैं अभी mountain shape भी आपको बना के दिखाती हूँ इस तरह से हमें हाथों के अंदर अड़दिया पक को लेना है और हाथ की मदद से हमें यहाँ पे इस तरह से प्रेस करते हुए mountain shape दे देना है मिसरण यहाँ पे हमारा गर्मा गर्मो तब भी यहाँ पे हमें इसे shape दे देना है और इसके उपर मैंने यहाँ पे काजू से इसे घारनिश कर दिया है दो गंटे के बाद यहाँ पे जो थाली के अंदर हमने अड़दिया पाक को सेट करने के लिए रखा था इसे मैं आपको तोड़के भी दिखाती हूँ एकदम सुपर सॉफ्ट यहाँ पे हमारा अड़दिया पाक बनके तयार हो चुका है इस विंटर की सीजन में आप इसे ज़रूर ट्राइ कीजेगा आपके फैमिली मेंबर्स को बहुत ही पसंद आएगा यह उड़दिया पाक मैंने आपके साथ विंटर स्पेशल मेथी पाक और खजुर गुंद पाक की रेसेपे भी शेर की हुई है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो वहां चाकर आप देख सकते हो अगर आपको मेरी रेसेपी अच्छी लगती हो और इसी तरह की नई नई रेसेपी को आप देखना चाहते हो तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो ही मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और सब्सक्राइब करना बिलकुल भी फ्री है तो मेनी दी आपको फिर मिलूँगी एक नई रेसेपी के साथ तब तक के लिए बाई एंड हैपी कुकिंग